तो दोस्तों हम जो पहले चेक करेंगे इसमें दोस्तों एसी वोल्टेज चेक करेंगे। तो मीटर को लगा लिया हमने दोस्तों एसी पर और टीवी कर देते हैं हम प्लग इन। तो दोस्तों टीवी का हम प्लग लगा देते हैं लाइट में और फिर देखते हैं कि हमारे जो वोल्टेज। तो दोस्तों टीवी कर लिया हमने ऑन। तो दोस्तों जो हम पहले चेक करेंगे वो करेंगे एसी वोल्टेज। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं हमारे एसी वोल्टेज इसमें प्रॉपर आ रहे हैं। और दोस्तों अब जो हम वोल्टेज चेक करेंगे डीसी में दोस्तों वन टेन एक सौ दस वोल्टेज। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे वन टेन वोल्टेज जो कि प्रॉपर आ रहे हैं। अब दोस्तों हम चेक करेंगे वर्टिकल वोल्टेज। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे वर्टिकल वोल्टेज जो कि प्रॉपर आ रहे हैं। तो दोस्तों हमारे जो वोल्टेज वो सभी प्रॉपर आ रहे हैं, हमारी सप्लाई भी ओके है। तो हमारा ये फॉल्ट हो सकता है दोस्तों पीटीसी के पास। तो दोस्तों आप देख सकते हैं जो हमारे एसी लाइन से निकल कर यहाँ पर गया है, वहाँ पर दोस्तों एक पीटीसी लगा हुआ है। तो दोस्तों अक्सर ये प्रॉब्लम आती है कलर की पीटीसी की वजह से। दोस्तों हम पहले चेक करते हैं अपना पीटीसी की हमारा कहीं पीटीसी डैमेज तो नहीं है। तो दोस्तों पीटीसी को निकाल लेते हैं हम बाहर और देखते हैं कि हमारा पीटीसी डैमेज तो नहीं है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं जो कि हमारा पीटीसी ही डैमेज है, जिसकी वजह से हमारी स्क्रीन पर ये फालतू के कलर आ रहे हैं। क्या होता है दोस्तों, हमारे पिक्चर ट्यूब पर एक कॉइल लगी होती है जो कि जिस जो हमारे पीटीसी से ऑपरेट होती है। तो दोस्तों हम करेंगे पीटीसी को चेंज। तो इस दोस्तों ये वाला पीटीसी तो हमारे पास नहीं है, तो इसकी जगह पर ये आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का ये पुरानी प्लेटों में आपको कहीं पर भी मिल जाएगा। तो ये वाला पीटीसी दोस्तों हम लगाएंगे। और दोस्तों यहाँ पर जगह है प्लेट में जो इस पीटीसी की है। तो दोस्तों इसको हम वायरों की मदद से लगाकर देखते हैं कि हमारी टीवी में जो फॉल्ट है वो क्लियर होता है या फिर नहीं। तो दोस्तों हम पीटीसी को सोल्ड करके लगाते हैं और फिर चेक करते हैं कि हमारा जो फॉल्ट है वो क्लियर हुआ या फिर नहीं, या फिर कहीं और से हमारे जो कलर हैं वो आ रहे हैं। तो दोस्तों हम पीटीसी को यहाँ पर हमने इंस्टॉल कर दिया है। तो दोस्तों अब हम क्या करते हैं, अब हम देखते हैं टीवी को ऑन करके कि हमारे जो कलर है वो जो आ रहे थे वो ठीक हुए या नहीं। तो दोस्तों ये रहा हमारा आईना और टीवी कर दिया हमने प्लग इन। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे जो कलर है एकदम बिल्कुल ठीक हो चुके हैं। तो दोस्तों हमारा जो फॉल्ट था वो एक पीटीसी का फॉल्ट था, जो कि आप देख पा रहे होंगे। ये पीटीसी ख़राब होने के कारण हमारी स्क्रीन पर जो कि फालतू कलर आ रहे थे। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।